दोस्तों welcome T9school. दोस्तों जैसा कि हम सभी जानते हैं कि Suzlon Energy को एक और बड़ा ऑर्डर मिल चुका है, लेकिन दोस्तों सवाल ये उठता है कि क्या इस बड़े ऑर्डर के मिलने के बाद Suzlon Energy का प्राइस बहुत तेजी के साथ बढ़ेगा। चलिए इसके बारे में हम बात करते हैं। वैसे तो दोस्तों Suzlon Energy ने लगभग चार गुना आपके पैसे को कर दिया है पिछले सात से आठ महीने के अंदर, क्योंकि दोस्तों मार्च के आसपास Suzlon Energy का प्राइस हुआ करता था आठ रुपए के आसपास और अभी दोस्तों यहाँ पर Suzlon Energy का प्राइस पहुंच गया पच्चीस पॉइंट बीस रुपए। और दोस्तों उससे पहले एक साल पहले दो हज़ार बाईस में Suzlon Energy का प्राइस छह रुपए के आसपास भी था। तो दोस्तों उससे कंपैरिजन करें तो आपका पैसा चार गुना और मार्च 2023 से कंपैरिजन किए तो आपका पैसा यहां पर लगभग तीन गुना हो चुका है। लेकिन दोस्तों सवाल ये उठता है कि क्या ये पैसा आपका और चार गुना हो सकता है या फिर दोस्तों उससे भी ज्यादा हो सकता है, और Suzlon Energy का प्राइस अभी तक हाईएस्ट कितना गया है इसके बारे में भी बात करेंगे। लेकिन दोस्तों उससे पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आपको एक भी रुपया बिना इन्वेस्टमेंट किए घर से काम करके डेली बेसिस की हजारों रुपए की अर्निंग करनी है, महीने की लाखों रुपए की अर्निंग करनी है, तो इसके लिए इस वीडियो डिस्क्रिप्शन जो सबसे पहला लिंक है उस पर क्लिक करके Signup करें और KYC कंप्लीट कर लें। ये अपॉर्चुनिटी दे रही है आपको इंडिया की बहुत ही बड़ी बिलियनरी कंपनी जिसका डेली बेसिस का टर्नओवर करोड़ रुपए का है और यहां पर आपको ये बड़ी अपॉर्चुनिटी मिल रही है। तो जल्दी से Signup कर लें, इस वीडियो डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से Signup कर लें और साथ ही उसके पास KYC कंप्लीट कर लें ताकि कंपनी आगे की इंफॉर्मेशन यहां पर आपको बता सके। चलिए अब दोस्तों वापस से Suzlon Energy के बारे में बात करते हैं। सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं Suzlon Energy को लेकर अच्छी खबर यह है कि शेयर बाजारों को दी जानकारी में Suzlon Energy ने बताया कि उन्हें 14 S one twenty, S one forty metre के wind turbine generator hybrid lattice tubular tower बनाने का काम मिला है। और दोस्तों इसके बाद ये कंपनी एक बार फिर से चर्चाओं में आ चुकी है। Renewable energy solution provider company Suzlon Energy के शेयरों में शुक्रवार को मामूली सी बढ़त देखने को मिली थी। कंपनी के शेयरों में आई इस तेजी के पीछे की बड़ी वजह कंपनी को मिला नया वर्क ऑर्डर है। शेयर बाजारों को दी जानकारी में Suzlon Energy ने बताया कि उन्हें fourteen S one twenty one forty metre के wind turbine generator hybrid lattice tubular tower को लगाने का काम मिला है। कंपनी को यह काम ओस्मानाबाद महाराष्ट्र में मिला है। सुजलोन ने बताया कि उनके हर एक टरबाइन को 80 से 90 प्रतिशत हिस्सा घरेलू सामानों से तैयार किया गया है। कंपनी ने कहा है कि वो आत्मनिर्भर भारत और मेड इन इंडिया के संकल्पों के प्रति प्रतिबद्ध है। कंपनी के सीईओ ने कहा है कि इस नए वर्क प्रोजेक्ट के जरिए जो पावर जनरेट होगा वह C and I custom segment को टारगेट किया जाएगा। बीएसई में सुजलोन के शेयर शुक्रवार को पच्चीस पॉइंट उनचास रुपए के लेवल पर ओपन हुए थे। कंपनी का इंट्राडे हाई पच्चीस पॉइंट छियासी रुपए के आसपास रहा था। लेकिन दोस्तों अब क्योंकि दोस्तों ये जो ऑर्डर आया था ज्यादातर कस्टमर्स को इसका पता शुक्रवार के बाद ही चला था, जिसकी वजह से मंडे को सुजलोन के शेयर्स में तेजी दे जा, देखी जा सकती है। इसका कारण यह है कि ये स्मॉल कैप शेयर है, इसके शेयर का जो टोटल मार्केट कैप है वो 380 बिलियन रुपीस के आसपास है। और दोस्तों जब कोई ऐसी न्यूज Suzlon Energy जैसे छोटे शेयर्स में आती है तो रिटेल कस्टमर्स तेजी से Suzlon Energy के जो शेयर्स हैं उन्हें खरीदते हैं, जिसकी वजह से इसका जो प्राइस है काफ़ी तेज़ी से बढ़ने के चांसेज रहते हैं। साथ ही दोस्तों थोड़ी थोड़ी हिस्सेदारी इसके शेयर्स में हाल फ़िलहाल में प्रमोटर्स ने, डीआईआई ने, एफआईआई ने तो बढ़ाई है, इसके साथ साथ म्यूचुअल फंड में भी जो Suzlon Energy के शेयर्स हैं वो बहुत तेज़ी के साथ म्यूचुअल फंड कंपनियों ने यहाँ पर खरीदा है, क्योंकि पिछले कुछ समय में इसके पैसे को बढ़ बढ़ता हुआ यहाँ पर देखा गया है, जिसकी वजह से दोस्तों ये माना जा रहा है कि इस वीक, आने वाले वीक में मंडे से लेकर फ्राइडे तक Suzlon Energy के प्राइस में तेजी देखी जा सकती है और इसका जो टॉप लेवल है वो पैंतीस रुपए के लेवल तक भी जा सकता है। लेकिन दोस्तों जहां पर शेयर्स हैं, स्मॉल शेयर्स खासतौर से स्मॉल कैप हैं, वहां पर रिस्क बहुत बड़ा होता है, इसलिए दोस्तों सोच समझ कर यहां पर इन्वेस्ट करें। हो सकता है लॉन्ग टर्म में Suzlon Energy के प्राइस में आपको डाउनफॉल भी देखने को मिले। वैसे आज तक Suzlon Energy का जो हाईएस्ट प्राइस गया है शेयर्स का वो तीन सौ नब्बे रुपये के आसपास गया है, जो 2008 में गया था, उसके बाद नीचे गिर के छः रुपये पाँच रुपये के लेवल तक पहुंच गया था। अब दोस्तों पिछले एक साल में छः महीने में Suzlon Energy के प्राइस में कुछ तेजी देखी गई है, लेकिन दोस्तों ओवरऑल बैलेंस शीट के बारे में बात करें Suzlon Energy के तो वो बहुत ज़्यादा अच्छी नहीं है। साथ ही पब्लिक का पैसा भी बहुत ज़्यादा नहीं है इस, इस कंपनी में। प्रमोटर्स डीआईआई एंड एफआईआई का ज़्यादा पैसा है। जिस दिन प्रमोटर्स एफआईआई एंड डीआईआई ने यहाँ पर अपना पैसा थोड़ा सा कम कर लिया, सो, सो और साथ ही पब्लिक का पैसा, यहाँ पर रिटेल इन्वेस्टर्स का पैसा, जैसा कि पहले भी मैंने आपको बताया था, माफ़ करें इससे पहले जो मैंने आप, आपको बताया कि पब्लिक का पैसा ज़्यादा नहीं है, मैं आपको बता दूं पब्लिक का पैसा यहाँ पर इकहत्तर परसेंट से भी ज़्यादा लगा हुआ है। यानी जब तक ये शेयर्स का प्राइस बढ़ता रहेगा तब तक पब्लिक इसमें इन्वेस्टमेंट करती रहेगी। जिस दिन शेयर्स के प्राइस में नीचे देखने को थोड़ा सा मिला, पब्लिक एकदम से अपना पैसा निकालेगी, जिससे भारी प्रेशर के बाद आने के वजह से सुजलॉन के प्राइस में सडनली डाउनफॉल भी आने वाले समय में देखने को मिल सकता है। इसलिए इस तरह के शेयर्स में जो आपको इन्वेस्टमेंट करना चाहिए वो बहुत सोच समझकर इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। इस वीडियो डिस्क्रिप्शन में जो सबसे पहला लिंक है उस पर क्लिक करके Signup करें, KYC कंप्लीट करें, ताकि घर से काम करके आप डेली बेसिस पर एक अच्छी खासी कमाई कर सकें।